Hello friends, welcome to Shankar Singh EduPoint S S motivation. दोस्तों, आज की जो समसामयिक करंट अफेयर्स की जो क्लास है, इसमें मैं आपको 2 अगस्त से 8 अगस्त के धुआंधार और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि एग्जाम्स में आना ही आना है अगले पीईटी और एनटीपीसी वगैरह एग्जाम में। तो देर न करते हुए हम पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि किस लेफ्टिनेंट जनरल ने आर्टिलरी के महानिदेशक का पद भार ग्रहण किया है ना? तो आर्टिलरी के महानिदेशक का पद तरुण कुमार चावला ने ग्रहण किया है। क्वेश्चन नंबर हमारा टू आता है, भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द किया है? तो देखिए, सबसे पहले कोई भी बैंक का लाइसेंस इशू करना या उसका कैंसिल करना, ये आरबीआई के पास सारी पावर होती है। तो किसका किया? Madgaon urban cooperative bank limited का, ठीक है। अब थोड़ी सी चर्चा आरबीआई पे कर लेते हैं। इसके गवर्नर शक्तिकांत दास हैं जो कि पूर्व आईएएस हैं और इसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 को कैलकाटा में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं हम। इसरो और नासा का जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है, है ना, तो संयुक्त मिशन निसार उपग्रह है, वो किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? तो 2023 में किया जाएगा। इसरो और नासा के द्वारा एक निसार उपग्रह है 2023 में लॉन्च किया जाएगा। इसरो की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में, और इसके चीफ डॉक्टर के सिवान हैं जिन्होंने ये हाँ अभी मंगल मिशन में सफलता दिलाई थी। अब बात करें अगर नासा की हम, तो नासा की जो स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी, हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं, भारत सरकार ने उड़ान योजना के तहत कितने नए हवाई यातायात मार्गों को मंजूरी दी? तो 780 नए हवाई यातायात मार्गों को मंजूरी दे दी है। क्वेश्चन नंबर हमारा पाँच आता है, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ की रिपोर्ट के अनुसार कृषि उत्पाद निर्यात करने के मामले में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत नौवें स्थान पर रहा है। आपको बताना है कि पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है। अब बात करते हैं डब्ल्यूटीओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन की। डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसका पहले नाम GATT G A double T रहा करता था, ठीक है। इसका हेड हेडक्वार्टर जेनेवा में है, स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किस डिजिटल पेमेंट को 2 अगस्त को लॉन्च किया गया? तो ई, हाँ, ई रूपी है ना, E R U P I है ना, ये याद कर लेना, ये आने के चांसेस हैं इसके। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं, एडमिरल एस एन गो है ना घोरमड़े, घोरमड़े को भारत की किस सेना का नया उप प्रमुख बनाया गया? तो नौसेना। ये गलत लिखा, सेवा चेंज कर लेना और टाइपिंग एरर है।
तो अगर आप बात करते हैं कि नौसेना के चीफ कौन है तो नौसेना के चीफ एडमिरल करमबीर सिंह हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा एट आता है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के संस्थापक साइरस पूनावाला को किस पुरस्कार के लिए नामित किया गया? तो लोकमान्य तिलक पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन आता है, किसने लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया? तो श्री दीपक दास ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दस आता है, किस मंत्रालय के अधीन जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विकसित बायोटेक प्राइड गाइडलाइंस की घोषणा की गई? तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा, ठीक है ना। बात करते हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के वो किसके पास है ये, तो ये फिलहाल मोदी ने एक्स्ट्रा ले लिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आता है हमारा, अमित शाह ने किस शहर में Uttar Pradesh state institute of forensic sciences का शिलान्यास किया? तो लखनऊ में, ठीक है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और, और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं, ठीक है। अब बात करते हैं अमित शाह की, तो अमित शाह फिलहाल गृह मंत्री हैं, इससे पहले ये बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, ठीक है। आ, एक चीज़ और हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो हमारे गृह मंत्री अमित शाह हैं, इनको एक्स्ट्रा मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव भी दिया गया है। क्वेश्चन नंबर बारह पे आते हैं, टोक्यो ओलंपिक में किस भारतीय खिलाड़ी ने बैडमिंटन में कांस्य पदक अपने नाम किया? तो पीवी सिंधु ने, ठीक है। हाँ, पीवी सिंधु ने कांस्य पदक एकल प्रतिस्पर्धा में अपने नाम किया, ठीक है। पीवी सिंधु का जन्म उन्नीस सौ पंचानवे में हैदराबाद में हुआ, ठीक है। इनको पद्म भूषण और पद्मश्री, अर्जुन अवार्ड और राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी मिल चुके हैं। अब की राजीव गांधी खेल रत्न का नाम अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न के नाम पर रखा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं, केंद्र सरकार के अनुसार जुलाई में जीएसटी का कलेक्शन कितने करोड़ रहा? तो one point one six lakh crore, है ना, एक पॉइंट एक छः लाख करोड़ रहा जीएसटी का कलेक्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह पे आते हैं, भारत की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन, है ना, पुणे मेट्रो के लिए किस देश से भेजी गई? तो इटली से, ठीक है। इटली की राजधानी रोम है ना, बताओ जल्दी से कमेंट करके। वहाँ की पीएम कौन है? मारियो द्रागी, ठीक है। और राष्ट्रपति सर्जियो मट्टेला, है ना, मटरेला। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे आते हैं, भारत और किस देश की सेनाओं ने उत्तरी सिक्किम सेक्टर में एक हॉटलाइन स्थापित किया? तो चीनी सेना, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सोलह पे आते हैं, यूरोपीय संघ ने अमेजन पर डाटा गोपनीयता के उल्लंघन के लिए कितने मिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है? तो 746 मिलियन यूरो का जुर्माना लगाया गया है किस पे? अमेजन पे, ठीक है। एक ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म है ये अमेजन, ठीक है। अमेजन की बात करते हैं, इसके जो संस्थापक हैं जेफ बेजोस हैं, इन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे में अमेजन की स्थापना की, हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी है।
सॉरी, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आते हैं। पीवी सिंधु ओलंपिक गेम्स में व्यक्तिगत इवेंट में कितने मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई? तो दो मेडल, है ना। एक तो अभी जीता है पीवी सिंधु ने, एक इससे पहले जीता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा अट्ठाईस नंबर, म्यांमार की सेना ने कितने वर्ष के लिए आपातकाल बढ़ा दिया है? तो दो वर्ष के लिए म्यांमार में आपातकाल चल रहा है, उसको एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक है ना। फिलहाल तो वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है तो ये चीज़ होनी ही होनी थी। म्यांमार की राजधानी नेपीडो है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 पे आते हैं, 2022 में डिफेंस एक्सपो का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये गांधीनगर गुजरात में, ठीक है, महोदय के घर ही किया जाएगा, ठीक है, गुजरात। हाँ, वहाँ के सीएम कौन है जल्दी से बताओ, है ना। हाँ, गवर्नर की बात करें तो आचार्य देवव्रत हैं। सीएम आपको कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आते हैं, रिपोर्ट के मुताबिक अंबानी परिवार विश्व की कौन सी सबसे अमीर फैमिली है? तो पांचवी, ठीक है। अंबानी फैमिली है जो दुनिया की पांचवी अमीर फैमिली, फैमिली बोलें तो उनकी वाइफ है नीता अंबानी, मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, सारे लोग मिलके अंबानी ग्रुप है जो वो पाँचवें नंबर पे इस दुनिया में पैसे के मामले में। अगर बात करें कि पहले स्थान पर, तो पहले स्थान पर कौन है जल्दी से बताओ, पहले स्थान पर कौन है रिच फैमिली में? बाल्टन फैमिली, बाल्टन यानी कि बालमार्ट, हाँ बालमार्ट की वाली कंपनी, हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन आता है, आईएमएफ ने गरीब देशों को कोविड से निपटने के लिए कितने अरब डॉलर की सहायता मंजूरी दी? तो 650 अरब डॉलर की, ठीक है ना। अब बात करते हैं आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसकी स्थापना 1944 में हुई, हेडक्वार्टर ब्रेटन वुड्स में है। क्वेश्चन नंबर 22 पे आते हैं, भारत का कौन सा शहर कोविड नाइन्टीन के खिलाफ 100 परसेंट टीकाकरण हासिल करने वाला देश का पहला शहर बन गया? तो भुवनेश्वर, ठीक है, हाँ भुवनेश्वर आंध्र प्रदेश। कहाँ है भाई भुवनेश्वर? उड़ीसा में है, ठीक है। तो सीएम कौन है वहाँ के? नवीन पटनायक हैं। और अगर राज्यपाल की बात करें तो श्री गणेश लाल। क्वेश्चन नंबर 23 आता है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने किस राज्य के शहरी स्थानीय निकाय निदेशालय को ड्रोन के उपयोग की अनुमति दी? तो हरियाणा, ठीक है। हरियाणा के बारे में जल्दी से बताओ, हरियाणा की राजधानी बतानी है कमेंट करके आपको। अगर वहाँ के सीएम की बात करें तो मनोहर लाल खट्टर हैं और राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हैं, ठीक है ना। और अगर बात करें कि नागरिक उड्डयन मंत्रालय किसके पास है, तो अभी हाल में ही ज्योतिरादित्य सिंधिया को दिया गया है, जो कि हाँ बीजेपी के पास पहुँचे हैं कांग्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 24 हमारा, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किस नए प्लेटफॉर्म की स्थापना को लॉन्च किया? तो Delhi at two zero four two zero four seven, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, हाँ दिल्ली के राज्यपाल कौन है ये बताना है। राज्यपाल फिलहाल नहीं होते वहाँ पे, उपराज्यपाल होते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 25 पे आते हैं, टोक्यो ओलंपिक 2020 में बॉक्सर लवलीना बोरगोहन ने कितने किलोग्राम वर्ग में ब्रॉन्ज मेडल जीता है? तो ये उनसठ किलोग्राम, सॉरी हाँ सिक्सटी नाइन, उनहत्तर किलोग्राम वर्ग में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है, रजत पद, ठीक है, सॉरी ताम पदक। तो उन्होंने जो ब्रॉन्ज जीता हुआ है। अब बात करते हैं लवलीना कौन है, एक मुक्केबाज है असम की और इनको अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका है। क्वेश्चन नंबर 26 पे आते हैं, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस मूल के लोगों को एक स्थायी स्थायी मंच स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक स्थायी मंच स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। ठीक है, अगर संयुक्त राष्ट्र महासभा की बात करें तो लगभग इसमें एक सौ तिरानवे देश आते हैं। अध्यक्ष मारिया फजेंडा हैं, ठीक है, हाँ फजेंडा, ऐसे ऐसी कुछ नाम है, देख लेना। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, स्थापना 1945। क्वेश्चन नंबर 27 पे आते हैं, वित्त वर्ष 2021-22 के लिए केंद्र सरकार ने मुद्रा ऋण का लक्ष्य घटाकर कितना कर दिया? तो 3 लाख करोड़ कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर हमारा अगला 28 आता है कि भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने इतिहास रचते हुए कितने वर्ष बाद ओलंपिक मेडल जीता है? तो 41 वर्ष बाद पहली बार कुछ पदक जीता हुआ है हॉकी ने, भारतीय हॉकी ने। ठीक है, अब बात करते हैं कि कौन सा पदक जीता है, तो हॉकी ने कौन सा टोक्यो में, हाँ टोक्यो 2020 में ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। क्वेश्चन, इसके कप्तान कौन है आपको बताना है कमेंट करके। क्वेश्चन नंबर 29 है हमारा, बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना के दूसरे चरण के लिए कितने ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो 250 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। काय के लिए? बांध पुनर्वास और सुधार परियोजनाओं के लिए, यानी बांधों का रिकंस्ट्रक्शन बोल सकते हैं या उनकी मरम्मत रिपेयरिंग के लिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हमारा नेक्स्ट थर्टी आता है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने कब से श्रद्धालुओं को राम मंदिर में आराध्य रामलला के दर्शन करने की अनुमति दी है? तो दिसंबर 2023 से सबको दर्शन करने की अनुमति मिल जाएगी। कमेंट करके बताना है आपको कि राम जन्मभूमि है वो तो सबको पता है, मंदिर एग्जैक्ट कहाँ बन रहा है, कितने रुपए की लागत से बन रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आता है, कौन सी space agency Boeing orbital flying test two mission को लॉन्च करेगी? तो ये नासा ही करेगा। नासा को मैं पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है, नासा के बारे में एक एक क्वेश्चन मैं हर वीडियो में बताता हूँ डिटेल से। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है थर्टी टू, किस बैंक के द्वारा दुकानदार ओवरड्राफ्ट योजना, दुकानदार ओवरड्राफ्ट योजना की शुरुआत की गई? तो H D F C bank के द्वारा। ठीक है, एच डी एफ सी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी और इसके जो अभी एम डी और सी ई ओ हैं वो शशिधर जगदीशन हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है हमारा, भारत नेटवर्क ओलंपिक ने कितने मिनट के फोर इंटू फोर हंड्रेड दौड़ में एशिया रिकॉर्ड को तोड़ दिया है? तो थ्री मतलब तीन मिनट है ना, और पच्चीस सेकंड है ना, ये और भी मायने बनता है तो देख लीजिएगा ये, है ना। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी फोर आता है कि लेखिका पद्मा सचदेव का निधन हो गया है, किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका थी वो बताना है। तो वो डोंगरी भाषा की एक बहुत अच्छी लेखिका थी, उपन्यासकार थी और इसके साथ साथ वे कवित्री भी थी, बहुत अच्छी कवि थी, हाँ कवियत्री थी, ठीक है। और इनको 1971 में भी ये हिंदी के लिए भी लिखती थी काफ़ी। 1971 में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है। क्वेश्चन नंबर हमारा पैंतीस आता है, दिल्ली सरकार ने विधायकों के वेतन में कितने परसेंट की बढ़ोतरी के प्रस्ताव को मंजूरी दी? तो 66 परसेंट। पहली बात तो देखिए लोगों का डीए खा गए हैं गवर्नमेंट, हम लोगों की तो सैलरी भाई बढ़ नहीं रही है किसी की, और बाकी मंत्रियों विधायकों की सैलरी बढ़ती जा रही है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस पे आते हैं, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आना ही आना है एग्जाम में। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार का नाम किस खेल को बदलकर या खेल पुरस्कार को बदलकर रखा गया? तो राजीव गांधी खेल रत्न जो था हमारा खेल के क्षेत्र में आजीवन उसके लिए दिया जाता था एक बार लाइफ में, अब इसको राजीव गांधी नाम हटाकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रखा गया है, ठीक है। किसने? मोदी जी ने ये अनाउंसमेंट किया है, भाई पावर भी उन्हीं के पास है। बात कर लेते हैं राजीव गांधी की, तो राजीव गांधी कौन थे? राजीव गांधी भारत के सातवें प्रधानमंत्री थे, ठीक है। और ध्यानचंद ने ये भाई भारतीय हॉकी टीम को तीन बार ओलंपिक में गोल्ड दिलाने के लिए वो अगुवाई की उन्होंने, ठीक है। और उनका जो जन्म है 19 अगस्त को, उसी के चलते अब भारत का जो राष्ट्रीय खेल हॉकी है तो 19 अगस्त को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस भी मनाया जाता है भारत में। अब बात करते हैं कि राजीव गांधी खेल रत्न, तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में स्टार्ट किया गया था राजीव गांधी के द्वारा, अब मोदी जी ने इसका नाम बदल दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन आता है, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष को तीन वर्ष का सेवाकाल विस्तार दिया गया है, उनका नाम क्या है? रेखा शर्मा। रेखा शर्मा राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष थीं, अब उनका कार्यकाल तीन साल के लिए और एक्सटेंड किया गया है, ठीक है, लॉकडाउन के चलते। अगला हमारा क्वेश्चन आता है थर्टी एट नंबर, अमेरिका की किस महिला धावक ने टोक्यो ओलंपिक में 400 मीटर दौड़ में कांस्य पदक जीता है? जीता है, ठीक है। अब ओलंपिक में अब वे 10 मेडल जीतने वाली पहली महिला धावक बन गई, पहली ऐसी महिला धावक हैं जिन्होंने 10 मेडल जीते हुए हैं, वो भी ओलंपिक में। तो वो कौन है? Allyson Felix. कौन? Allyson Felix. स्टार लगा लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। एलिसन फेलिक्स, इन्होंने ओलंपिक्स में सबसे ज़्यादा एक फीमेल, हाँ रे धावक में दस मेडल जीते हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नाइन है हमारा। फोर्ब्स की रियल टाइम बिलियनर्स है ना, बिलियन बिलियन वाली सूची में जेफ बेजोस एवं इलॉन मस्क को पीछे छोड़कर कौन दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? तो पहले जेफ बेजोस रहा करते थे, इलॉन मस्क रहा करते थे। जेफ बेजोस अमेजन के संस्थापक, इलॉन मस्क स्पेस एक्स है ना उसके फाउंडर। तो अब कौन है वो? L B M H L B M H के चेयरमैन बर्नार्ड अर्नोल्ट हैं, ठीक है। बर्नार्ड अर्नोल्ट के बारे में आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। जेफ बेजोस अमेजन के फाउंडर हैं, बता दिया है। लास्ट क्वेश्चन आता है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो धृति बनर्जी, ये भी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। अब वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए। Thanks for watching, thank you.